Hello and welcome back guys, स्वागत है आपका shopping lover यूट्यूब चैनल में। और आज इस वीडियो में मैं आपको कार के ब्रेक caliper pin कैसे चेंज किए जाते हैं ये दिखाने वाला हूँ। मैं मेरे दोस्त के गैरेज में आया हूँ। ये है छोटू भाई, ये जो हमारे गाड़ी को लिफ्ट कर रहे हैं ऊपर। तो उसके बाद में हम लोग काम चालू करेंगे। ब्रेक caliper pin को चेंज करने का मेन रीज़न है कि मेरा यह वाला पहिया थोड़ा जाम चल रहा था और जब मैं हार्ड ब्रेकिंग करता था तो वो थोड़ा अटक जाता था। और जब मैं लिफ्ट करके उठाया तो मुझे समझ में आया कि मेरा पहिया थोड़ा जाम चल रहा है। छोटू भाई ने मेरे को सजेस्ट किया कि आपके ब्रेक caliper pin चेंज करने होंगे। तो अभी छोटू भाई उनके न्यूमेटिक गन से मेरा पहिया बाहर निकालने वाले हैं। ये देखिए, इस गन की वजह से काम बहुत फास्ट होता है और नट भी जल्दी से निकल आते हैं और काम करने में आसानी रहती है। अभी पहिया हमारा बाहर आ चुका है और मैंने स्टेयरिंग को क्रॉस कर लिया है। स्टेयरिंग क्रॉस करने से हमें पिछले वाले जो बोल्ट रहते हैं वो निकालने में आसानी रहता है। तो छोटे भाई हमारे एंटी क्लॉकवाइज बोल्ट को घुमा रहे हैं और बोल्ट निकाल रहे हैं। इसमें थोड़ा ताकत इस्तेमाल करना पड़ता है, ये आसानी से निकल जाते हैं फिर। ये देखिए दोस्तों, छोटू भाई ने कैलिपर असेंबली बाहर निकाला है। तो अभी छोटू भाई क्या करने वाले हैं, ऊपर वाला पार्ट को वही रहने देने वाले हैं और पहले नीचे वाला जो कैलिपर का पिन रहता है वो रिप्लेस करने वाले हैं। तो नीचे वाला कैलिपर का पिन वो लोग पहले हिला के देखते हैं कि उसमें प्ले आया है या नहीं। तो अभी उनके ख्याल से तो प्ले है, तो अभी हमने नया लाया है तो उसको बिठाएंगे। ये जो बूट रहता है जो रबर का, वो भी कटा पटा नहीं होना चाहिए, वो भी नया होना चाहिए। तो इसलिए आप पहले चेक कीजिए, नहीं तो सीधा नया डाल दीजिए। तो अभी छोटू भाई ग्रीसिंग कर रहे हैं। ग्रीसिंग के लिए एक स्पेशल ग्रीस आता है जो caliper pin के ग्रीसिंग के लिए, वही इस्तेमाल करना चाहिए। मैं आपको आगे जाके वो दिखाऊंगा। छोटू भाई अंदर से सब क्लीन कर रहे हैं कि पुराना वाला ग्रीस निकल जाए। तो ये देखिए छोटू भाई ने ग्रीस लगाया है, ये शायद टी वी एस कंपनी का है ग्रीस। मैं आपको पैकेट दिखा रहा हूँ अभी। ये देखिए छोटू भाई थोड़ा दिखाइए। हाँ, ये देखिए टी वी एस नाम है इसका और एक कैलिपर के लिए ही आता है ये ग्रीस। तो बहुत सारे कोई भी गाड़ी में आप लगा सकते हैं, ऐसा कोई नहीं है कि हुंडई का अलग आता होगा। ये देखिए जो कैलिपर का पिन है, जो बी पिन है, मतलब दो तरह के पिन रहते हैं, एक ए पिन रहता है और बी बी पिन रहता है। ऊपर वाले को ए पिन बोलते हैं, नीचे वाले को बी पिन बोलते हैं। तो बी वाला पिन है वो थोड़ा दिखने में अलग रहता है, उसके आगे रबर रहता है। तो वो वाला पिन हमने पहले इंस्टॉल कर लिया है। अभी इंस्टॉल करने के बाद हम उसको उसका बोल्ट कस देंगे और बाद में ए वाला पिन, जो कैलिपर का ए पिन रहता है, उसको निकालेंगे। बी वाला पिन इंस्टॉल होने के बाद हम लोग ए वाले पिन को, जो पुराना पिन लगा है, उसको निकालेंगे। तो अभी छोटू भाई शुरुआत करने वाले हैं। और इस तरह से छोटू भाई ने ए वाला भी caliper pin निकाल लिया है। तो अभी हमारे छोटू भाई नए caliper pin को बूट बिठाने में लगे हैं। ये बूट बिठाना बहुत ज़रूरी है। अगर ये बिठाना भूल गया अगर तो उसके अंदर बहुत कचरा फंस जाएगा और आपका ब्रेक जाम हो सकता है। इसलिए इसको गलती से भी मत भूलिएगा। अगर आपका कटा फटा है तो रिप्लेस कर दीजिएगा। ए वाले caliper pin को भी ग्रीसिंग होने के बाद अभी छोटू भाई लगाने वाले हैं। ये देखिए, इसको ए पिन बोला जाता है और नीचे वाला रहता है वो बी पिन होता है। तो ए वाला पिन भी अंदर जा चुका है। अभी छोटू भाई उसका बोल्ट कसेंगे। बोल्ट को कसते वक्त भी आपको काफ़ी सावधानी रखनी है। अगर थोड़ा सा भी लूज़ रह गया ना तो पूरा बैंड बच सकता है ब्रेक का, आपका ब्रेक लगेगा भी नहीं। तो इसलिए आप उसको पूरी तरीके से एक तरीका रहता है फिटर लोगों का कि ये देखिए हाथ से मार मार के वो लोग टाइट करते हैं, तो उससे उनको भी कंफर्म हो जाता है कि वो अच्छे से टाइट हुआ है। तो इस प्रोसीजर को फॉलो कीजिए। अगर आपके पास न्यूमेटिक गन है तो ठीक है, छोटू भाई के पास भी न्यूमेटिक गन है, लेकिन ये जो हल्के हाथों से किया जाने वाला काम है उसको वो लोग गन नहीं करते यूज़। नट वगैरह स्लिप होने का चांसेस रहते हैं, उन उन्होंने वही बताया मेरे को। और बाद में ये सब बिठाने के बाद caliper pin को वो लोग हाथ से हिला के चेक करते हैं कि उसमें कुछ प्ले है या नहीं। प्ले थोड़ा बहुत चलता है उन्नीस बीस, लेकिन ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर ज़्यादा होगा तो ब्रेक की वर्किंग प्रॉपर नहीं होगी, इससे आपका ही लॉस हो सकता है, ब्रेक जाम चल सकता है, तो गाड़ी का एवरेज पर भी फ़र्क पड़ता है उससे, और आपके डिस्क पैड भी ज़्यादा खींच सकते हैं। तो अभी छोटू भाई स्टीयरिंग सीधा होने के बाद हमारा टायर फिट करेंगे। टायर फिट करने के बाद हमारा काम कंप्लीट हो जाएगा। तो बाद में ट्रायल लेने के बाद हम लोग देखेंगे कि ब्रेक का वर्किंग वगैरह अच्छे से हो रहा है कि नहीं, क्योंकि मेरा डिस्क भी बहुत गर्म हो रहा था इस साइड का, इसलिए मैंने ये सब कुछ करवाया। तो आप समय समय पर जब सर्विसिंग करवाते हो तो ब्रेक कैलिपर को ज़रूर चेक करवाइएगा, क्योंकि वो घिस जाते हैं थोड़े बहुत। तो थोड़ा बहुत घिस गया तो ठीक है, लेकिन मेरा थोड़ा ज़्यादा ही घिस गया था, इसकी वजह से मैं उसको रिप्लेस किया। यह वीडियो मैंने घर आने के बाद बनाया है। तो ये मेरा दो caliper pin है, ए और बी। तो बी वाला इधर ही रख देता हूँ, यह है ए वाला। तो ए वाला जो पिन रहता है वो गोल्डन कलर का रहता है। तो आप इसके ऊपर हुआ हुआ घिसावट बिल्कुल मतलब आँखों से देख ही सकते कितना घिस गया है ये। तो ये आराम से मतलब अंदर बाहर नहीं जा रहा था, इसलिए दिक्कत कर रहा था। और ये है बी वाला कि जिसके आगे रबर लगा हुआ रहता है। तो इसके ऊपर भी बहुत सारे मास्क आ गए हैं कि घिसावट के, तो आप देख सकते हैं। इसलिए मैंने फ्लैश ऑन करके ही रखा है, तो आप इसको अच्छे तरीके से देख पाए। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया रहेगा। तो यह वीडियो घर आने के बाद क्यों बनाया, तो इसको घर आने के बाद मुझे पहले वॉश करना पड़ा पेट्रोल से, और उसके बाद ही मैं आपको दिखा सकता था, क्योंकि वो पूरा ग्रीस लगा हुआ था और गंदे दिख रहे थे, इसलिए मैंने वॉश किया और आपको आगे दिखाया। तो अभी छोटू भाई नट टाइट कर रहे हैं और बाद में उनके गन से उनको फुल टाइट करेंगे, बाद में हमारा गाड़ी जैक से नीचे उतर जाएगा। तो हमारा काम भी यहीं पे कंप्लीट हो चुका है। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो। Thank you for watching this video. Please video को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।